तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीडियो एम्पलीफायर के वाइवा क्वेश्चंस के बारे में, जिसमें हमने सैग, कंपनसेशन सारे टर्म्स को कवर किया हुआ है। तो आइए शुरू करते हैं। क्योंकि एम्पलीफायर में हम ट्रांजिस्टर का यूज़ करते हैं तो पहला क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि which transistor do we use in most circuits and why, कौन सा ट्रांजिस्टर हम ज़्यादातर सर्किटों में यूज़ करते हैं और क्यों। तो इसका सिंपल सा आंसर होता है कि एनपीएन ट्रांजिस्टर हम ज़्यादातर सर्किट्स में यूज़ करते हैं। रीज़न ये है कि जो हमारे एनपीएन ट्रांजिस्टर्स होते हैं इनकी मोबिलिटी रेट काफ़ी हाई होती है, मतलब इनसे इनका जो फ्लो है वो काफ़ी तेज़ होता है। और ये जो एनपीएन ट्रांजिस्टर्स हैं इनकी कंडक्टिविटी भी पीएनपी ट्रांजिस्टर के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। इस वजह से ज़्यादातर सर्किट्स में हमारे एनपीएन ट्रांजिस्टर का यूज़ होता है। सेकेंड क्वेश्चन होता है, क्योंकि हम ज़्यादातर ट्रांजिस्टर की कैरेक्टरिस्टिक निकालते हैं और उसे हमें क्यू पॉइंट निकल मिलता है, तो पूछा जाता है ये क्यू पॉइंट क्या होता है और ये हमें क्या बताता है क्यू पॉइंट। तो जो क्यू पॉइंट होता है इसे ऑपरेटिंग पॉइंट भी बोला जाता है। ये हमारा डीसी वोल्टेज और करंट लेवल, ट्रांजिस्टर किस करंट लेवल और किस वोल्टेज पे ऑपरेट करेगा ये बताता है। और ये भी बताता है हमारा कि किस, किस अमाउंट का एम्पलीफिकेशन या लेवल ऑफ एम्पलीफिकेशन हमारा ट्रांजिस्टर हमको प्रोवाइड करेगा। तो क्यू पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, इसका इफेक्ट भी होता है ट्रांजिस्टर, आपकी ट्रांजिस्टर पे अगर ये ऊपर नीचे हो तो। तीसरा क्वेश्चन जो बनता है वो होता है how does phase reversal occur in C amplifier. Phase reversal कैसे आता है? आप इनपुट देते हैं कुछ और और आउटपुट में आपका फेज रिवर्स हो जाता है। तो जो इंस्टेंटेनियस वोल्टेज होता है वो कुछ इस इक्वेशन से आप जो लिखी गई है इसको देख सकते हैं। इसमें जो हमारा वीसीसी होता है पावर सप्लाई, वो उसकी वैल्यू कांस्टेंट होती है। तो हमारा जो वीसीई है डायरेक्टली माइनस आईसीआरसी पर डिपेंड करता है, यानी जितनी पॉजिटिव साइकिल जाएगी उससे हमारा निगेटिव साइकिल, वो हमारा आउटपुट में निगेटिव साइकिल में जाएगा, तो इससे हमारा फेस रिवर्सल आता है। और आप यहाँ पढ़ सकते हैं with the increase in the signal voltage in positive half cycle the base current increases causing increase in collector current. हमारा कलेक्टर करंट के अक्रॉस जो बेस करंट है वो बढ़ने के कारण कलेक्टर करंट के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा होता है, जिससे हमारा माइनस आई सी आर सी आता है और हमारा फेस रिवर्सल हमें प्राप्त होता है। What is compensation and why do we do that? क्योंकि कंपनसेशन आप कर रहे हैं इस प्रैक्टिकल में तो पूछा जाता है कंपनसेशन क्या होता है। तो कंपनसेशन कुछ नहीं होता है, आप किसी भी सर्किट में जानबूझ के किसी रिएक्टिव डिवाइस का इंसर्शन कराएं, जैसे कि कैपेसिटी, कैपेसिटर या इंडक्टर, कि आपको डिजायर्ड इफेक्ट मिले, जैसे कि आपको पावर बढ़ानी है, जो भी आपको बैंडविड्थ बढ़ानी है, जो भी सर्किट है आपकी, तो यही होता है हमारा कंपनसेशन, किसी सर्किट में इंटेंशनल इंसर्शन करना कैपेसिटर या इंडक्टर का। अगला क्वेश्चन जो होता है वो होता है what is sag and how to calculate it. Sag क्या होता है और इसे हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो आप जब स्क्वायर वेव इनपुट देते हैं और आपका जो आउटपुट मिलता है वो थोड़ा सा टिल्टेड होता है, जैसा कि आप यहाँ फिगर में देख पा रहे होंगे। तो ये हमारा सैग के कारण होता है। इसको आप फॉर्मूला जो लिखा है उससे कैलकुलेट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो होता है what is effect of compensation on bandwidth of amplifier. Amplifier के बैंडविड्थ पे किस तरीके से प्रभाव पड़ता है। तो जो हमारा कंपनसेशन जैसे ही जैसे करते जाते हैं हम लोग, तो हमारा जो बैंडविड्थ है वो बढ़ जाती है, मतलब ज़्यादा ओवर लार्ज फ्रीक्वेंसी हमारा जो सर्किट है वो ऑपरेट करने लग जाती है। तो ये होता है हमारे कंपनसेशन का फ़ायदा। अगला क्वेश्चन जो होता है राइज टाइम और फॉल टाइम ऑफ कैलकुलेट करते हैं, तो वो भी पूछा जाता है। राइज टाइम क्या होता है कि हमारी जो इनपुट वेव फॉर्म है वो अपनी लो वैल्यू से हाईएस्ट वैल्यू पहुंचने में उसे कितना टाइम लगता है, या फिर आप कह सकते हैं टेन परसेंट से नाइन्टी परसेंट राइज होने में जो भी टाइम लग रहा हो आपके वेव फॉर्म को। और फॉल टाइम इसका जस्ट अपोजिट होता है कि आपकी वेव फॉर्म को हाईएस्ट पॉइंट से लोएस्ट पॉइंट आने में, या फिर आप कह सकते हैं नाइन्टी परसेंट से टेन परसेंट डिक्लाइन होने में जो भी टाइम लगता है वो होता है आपका फॉल टाइम। अगला क्वेश्चन जो बनता है वो होता है which biasing method is best and why. Biasing काफ़ी टाइप्स की होती है, वो डिटेल में मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, पर यहाँ पे जो हम लोग इस सर्किट में यूज़ करते हैं वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग, ये ज़्यादातर सर्किट्स में हम लोग यही बायसिंग यूज़ करते हैं। इसका कारण क्या है कि जो हमारी वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग होती है उसमें जो हमारा स्टेबिलिटी फैक्टर होता है वो बीटा पे डिपेंड नहीं करता, यानी कलेक्टर करंट को टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट बनाता है। इस कारण जो हमारा जो भी एम्पलीफिकेशन है उसमें कोई भी लॉस नहीं होता, तो इस कारण ये हमारी biasing best method of biasing होती है। एक क्वेश्चन जो एग्जामिनर ने मुझसे पूछा था कि which pulse is given for taking trace in compensation and for taking frequency response. जो हम लोग ट्रेस बनाते हैं यानी आउटपुट निकालते हैं सैग निकालने के लिए, तो हमारा स्क्वायर वेव इनपुट हम लोग फंक्शन जनरेटर से देते हैं, जबकि जब हम कंपनसेशन फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स निकालते हैं तो हम साइन वेव फंक्शन देते हैं।
एक और क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो होता है what is wide band amplifier and where they are used. क्योंकि हम लोग वीडियो एम्पलीफायर यानी Wideband Amplifier ही डिज़ाइन कर रहे हैं, तो ये कहाँ पे यूज़ होता है इसका और ये क्या है। तो Wideband Amplifier एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि आपके सिग्नल को एम्पलीफाई करती है over a wide range of frequency, मतलब ये फ्रीक्वेंसी की रेंज को बढ़ा देती है हमारे, और जो हमारे आउटपुट वेव फॉर्म मिलती है उसके शेप में डिस्टॉर्शन को कम करके।
इनका यूज़ कहाँ करते हैं हम लोग? तो इनका यूज़ हम लोग कम्युनिकेशन सिस्टम में करते हैं, हाई डेटा रेट को ट्रांसफ़र करने के लिए, ज़्यादा चैनल बैंडविड्थ के लिए, और रेडियो बैंड को एम्पलीफाई करने के लिए भी हम इनका यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे वाइवा क्वेश्चन। इसके अलावा कुछ जो और टॉपिक्स आपसे इसमें पूछे जा सकते हैं वो है पावर सप्लाई से आपको पूछा जा सकता है, ट्रांसफार्मर के बारे में, ब्रिज रेक्टिफायर के बारे में और जीनर डायोड के बारे में, स्टेबलाइजेशन क्या होता है, बायसिंग क्या होती है, फेथफुल एम्पलीफिकेशन क्या होता है, यानी जो भी आपने सिग्नल दिया है वो उसी शेप में एम्पलीफाई हो, मिलर इफेक्ट क्या होता है, एनपीएन ट्रांजिस्टर की वर्किंग आपको पूरी आनी चाहिए, जैसे एमीटर बेस और आपका कलेक्टर है उसमें डोपिंग लेवल क्या होता है तीनों ले तीनों सेक्शंस का, इनपुट और आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स सीई एम्पलीफायर की क्या होती हैं। तो सी एम्पलीफायर से रिलेटेड सी एम्पलीफायर कहाँ कहाँ यूज़ होता है, कॉमन बेस एम्पलीफायर कहाँ कहाँ यूज़ होता है, और भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ एम्पलीफायर्स जो होते हैं, एम्पलीफायर क्योंकि आप बना रहे हैं तो और भी अलग तरीके के एम्पलीफायर्स के बारे में पढ़ सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for the watching the video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.